नमस्कार साथियों, आज जब मैं आपके YouTube पर कमेंट्स पढ़ रहा था तो सबसे ज़्यादा मैसेज या जो कमेंट्स थे वो वाइवा से रिलेटेड थे कि सर वाइवा में एग्जामिनर हमसे क्या क्वेश्चन पुटअप करेगा या हम वाइवा की तैयारी कैसे करें या हमें वाइवा के नाम पर सबसे ज़्यादा डर लगता है। तो आज की वीडियो में हम वाइवा के इस टॉपिक पर बात करेंगे। तो जो स्टूडेंट फर्स्ट बार इस MK BOOSTER YouTube चैनल पे आए हैं वो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कहने के बाद भी उम्मीद है कि आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो कर दीजिए बिल्कुल। तो सबसे पहले हम बताना चाहेंगे कि जो एग्जामिनर आपका वाइवा लेता है वो आपसे तीन प्रकार के क्वेश्चन पुटअप कर सकता है। तीन प्रकार के नॉर्मल क्वेश्चन पुटअप करता है। सबसे पहले जब आप उसके पास जाते हो तो वो आपसे वाइवा के अंदर आपका नॉर्मल इंट्रोडक्शन से रिलेटेड सवाल पूछ सकता है, जैसे आपका नाम क्या है, आपके पिताजी का नाम क्या है, पिताजी क्या करते हैं, दसवीं में परसेंटेज कितने हैं, आप कहाँ रहते हो। ये पूछने का एक ही रीज़न होता है कि उससे वो आपका कॉन्फिडेंस लेवल है वो चेक कर पाता है कि आप वो जवाब किस प्रकार से दे रहे हो और आपका कॉन्फिडेंस है वो कैसा है। उसके बाद जो दूसरे प्रकार का जो सवाल बनता है वाइवा का कि जो प्रैक्टिकल आपने किया है, जैसे CHEMISTRY में आप अनुमापन करते हो, लवण के अंदर धनायन ऋणायन की पहचान करते हो, क्रियात्मक समूह का परीक्षण होता है, या विषय वस्तु आधारित जो चौथा प्रैक्टिकल होता है, या हम PHYSICS की बात करें तो PHYSICS में पहला प्रैक्टिकल आपका मेजर होता है और जो दूसरा प्रैक्टिकल होता है उसमें दो एक्टिविटी है जिसको आप माइनर कहते हो, ये प्रैक्टिकल होते हैं। तो इन प्रैक्टिकल को जब आपने कॉपी में किया है तो इन प्रैक्टिकल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन पुटअप होते हैं उनसे रिलेटेड आपसे सवाल पूछ सकता है। तो यहाँ सीधा सा मतलब एक ही है कि जो प्रैक्टिकल आपने की हो, या BIOLOGY की बात कर ले तो BIOLOGY में आपकी स्पोर्टिंग होती है प्लस डिसेक्शन होता है, जैसे किसी फ्लावर से रिलेटेड आपका क्वेश्चन आता है। तो जो प्रैक्टिकल आपने अपनी कॉपी में किया है उसके बारे में आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए। नहीं है तो उसको अच्छे तरीके से याद कर ले जब तक आपका नंबर वाइवा के लिए आता है। तीसरा क्वेश्चन सीधा सा बात है कि वो आपसे सब्जेक्ट से रिलेटेड आपसे सवाल पूछेगा, जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड वो आपसे कुछ भी पूछ सकता है। लेकिन जब आपका जवाब नहीं आता, जब उसके पास आपका जवाब नहीं आता तो वो सीधा सा आपसे एक ही क्वेश्चन पुटअप करता है कि आप क्या पढ़ के आए हो। तो वहाँ एक सीधा सा सिंपल सा तरीका मैंने पहले भी क्लासों में कहा था आपने कि जब भी आप वाइवा देने जाओ, जिस सब्जेक्ट का आपका प्रैक्टिकल है उसके एक दो दिन पहले आप किसी दो चैप्टर को या एक चैप्टर को एकदम अच्छे तरीके से याद करके जाएं। जैसे एग्जामिनर आपसे सवाल पूछे तब आप उनका जवाब दें, और वो जवाब नहीं आए तो उसको कहते कि सर मैं कल ये टॉपिक पढ़ के आया हूँ, ये चैप्टर पढ़ के आया हूँ, आप मुझसे इसमें से क्वेश्चन पुटअप कर लो। तो नॉर्मली एग्जामिनर उससे आपका क्वेश्चन पुटअप कर लेता है। सबसे बड़ी बात क्या होती है कि जैसे मैं भी कहीं पर प्रैक्टिकल लेने गया हूँगा तो जैसे हम बच्चों से वाइवा में क्वेश्चन पूछना स्टार्ट करते हैं तो एक बच्चे को मैंने पूछा नाम क्या, वो उसी को बोल गया अपना।
तो वो वाइवा के नाम पर जो डर लगता है, वाइवा के नाम पर डर लगता है, उसको दूर करना। क्योंकि नॉर्मली क्या है कि आपका पढ़ा हुआ होता है और पढ़े हुए में से आपको क्वेश्चन पुटअप करता है, लेकिन होता क्या है कि जब वाइवा के नाम पे जब कोई नया बंदा आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है तो वो आपके माइंड से बिल्कुल बात बिल्कुल हो जाती है और पता नहीं लगता कि ऐसा लगता है कि आपको क्या पूछ रहा है। तो फिर से रिपीट कर दूं, वाइवा से डरने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना जो टॉपिक है उसको अच्छे, अच्छे तरीके से तैयार करके जाएं और आ, अगर आप अपने आप पे विश्वास रखोगे और कॉन्फिडेंस के साथ अगर आप अपने सवालों जो सवाल जो आपसे पुटअप करता है उसके जवाब दोगे तो आपका वाइवा सबसे अच्छा होगा। तो ध्यान रखिए वाइवा से रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चन पुटअप हो सकते हैं वो मैंने बता दिए। फिर से रिपीट कर दूँ, नॉर्मल एक तो वो आपसे इंट्रोडक्शन से रिलेटेड कोई भी सवाल आपसे पूछ सकता है, दूसरा आपने जो आपकी कॉपी में जो वर्क किया है उससे रिलेटेड वो आपसे कुछ भी पूछ सकता है, तीसरा आपसे वो सब्जेक्ट के बारे में क्वेश्चन पूछेगा तो सब्जेक्ट पूरी किताब आपको भी पता है एक साथ अपने को याद भी नहीं रहती और ना हम उसका जवाब दे पाते हैं। तो इसका सबसे अच्छा तरीका यही है कि एक या दो चैप्टर है वो आप अच्छे तरीके से तैयार करके जाएं, चाहे आपका प्रैक्टिकल चाहे CHEMISTRY का हो, चाहे PHYSICS का हो या BIOLOGY का हो या आर्ट सब्जेक्ट में बात करें तो जियोग्राफी का हो, किसी भी सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होगा तो उसमें वाइवा होता है। और वाइवा के नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट रखते हैं क्योंकि एग्जामिनर के सामने जो आपकी इमेज है, एग्जामिनर के सामने जो आपकी इमेज है वो इस वाइवा पर ही निर्भर करती है। क्योंकि वाइवा अगर आपने अच्छा दिया है तो आपके चाहे टेंथ में परसेंटेज कैसे भी हो, आपके टीचर ने आपके बारे में कुछ भी बताया वो वाइवा के आधार पर धारण कर लेगा कि हाँ ये बच्चा अच्छा है तो इसको नंबर अच्छे देने हैं। बाकी आप समझदार हो तो किसी भी प्रकार का, और कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्होंने अब तक वाइवा दे दिया होगा, तो वाइवा में आपसे रिलेटेड आपसे क्या क्वेश्चन पूछे गए थे कमेंट्स में आप ज़रूर बताएं। BIOLOGY, CHEMISTRY, PHYSICS कुछ एक दो सब्जेक्ट के आपके शायद हो सकते हैं कि प्रैक्टिकल एग्जाम आपकी हो चुकी है और सब्जेक्ट की होने वाली है। तो बिल्कुल एक तो क्या कि जैसे आप एक या दो चैप्टर तैयार करोगे तो एक तो आपका थ्योरी वाला जो पोर्शन है वो अच्छा हो जाएगा, प्लस इसके साथ आप वाइवा में भी अच्छा आंसर है वो अगले को आप दे सकते हो। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर वीडियो थोड़ा बहुत भी पसंद आए हुए है, थोड़ा सा भी बढ़िया लग है, तो थाका जितना भी साथी है साथ अड़ाना वरना जरूर शेयर करना। एक के साथ ही आज का वीडियो हम अठे ही समाप्त करते हैं।